नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। प्रधानमंत्री modi जाएंगे सऊदी अरब के दौरे पर, निवेश सम्मेलन में लेंगे भाग। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi सऊदी अरब के दौरे पर जाएंगे। पीएम modi सऊदी अरब के रियाद में होने वाले निवेश सम्मेलन में भाग लेंगे। ये निवेश सम्मेलन 29 से 31 अक्टूबर तक चलेगा। अपने दौरे पर पीएम modi सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ भी मुलाकात करेंगे। आपको बता दें कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल 2 अक्टूबर को सऊदी अरब के दौरे पर थे। माना जा रहा है कि अजीत डोभाल का ये दौरा पीएम modi के सऊदी अरब दौरे का ग्राउंड तैयार करने के लिए था। एक को छोड़कर सभी पड़ोसियों का क्षेत्रीय सहयोग में बेहतरीन इतिहास रहा है। जी हां, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि एक को छोड़कर सभी पड़ोसी देशों का क्षेत्रीय सहयोग के मामले में बेहतरीन इतिहास रहा है। जयशंकर ने pakistan के संदर्भ में कहा, मैं कहना चाहूँगा कि एक को छोड़कर सभी पड़ोसियों का क्षेत्रीय सहयोग के मामले में बेहतरीन इतिहास रहा है। उन्होंने यहाँ भारत आर्थिक मंच के सत्र के दौरान एक सवाल के जवाब में यह भी कहा कि अमेरिका के साथ बैठक में अनुच्छेद 370 के प्रावधानों को निरस्त किए जाने का मुद्दा सामने नहीं आया। केंद्र ने कर्नाटक और बिहार को बाढ़ से राहत देने के लिए 1813.75 करोड़ रुपए देने की घोषणा की। जी हां, केंद्र सरकार ने कर्नाटक और बिहार में बारिश और बाढ़ से हुए नुकसान के मद्देनजर राहत कार्यों के वास्ते इन दोनों राज्यों के लिए 1813.75 करोड़ रुपए की अतिरिक्त वित्तीय सहायता को शुक्रवार को मंजूरी दी। गृह मंत्री अमित शाह ने सभी बाढ़ प्रभावित राज्यों में चल रहे बचाव एवं राहत कार्यों की समीक्षा के बाद अतिरिक्त वित्तीय सहायता को मंजूरी दी है। गृह मंत्रालय के बयान में कहा गया कि बाढ़ की स्थिति की गंभीरता और बिहार तथा कर्नाटक के राज्य आपदा राहत कोष खाते में निधि की स्थितियों के मद्देनजर गृह मंत्रालय ने राष्ट्रीय आपदा राहत से बिहार के लिए 400 करोड़ रुपए और कर्नाटक के वास्ते 1200 करोड़ रुपए की अग्रिम राशि मंजूर कर दी है। कर्नाटक और बिहार ने केंद्र को एसडीआरएफ खाते में धन की कमी से अवगत कराया था, जिसके कारण प्रभावित लोगों को राहत मदद उपलब्ध कराने में विलंब हुआ। हाफिज सईद के जेब खर्च के लिए सुरक्षा परिषद से गुहार लगाना इस्लामाबाद का दोहरा चरित्र। जी हां, भारत ने शुक्रवार को कहा कि pakistan का संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी की आतंकवाद निरोधक समिति से मुंबई हमले के सरगना हाफिज सईद को जेब खर्च के लिए उसके खाते से पैसे निकालने की अनुमति देने का अनुरोध करना इस्लामाबाद के उसके दोहरे चरित्र को दर्शाता है। यूएनएससी की प्रतिबंध समिति ने पिछले महीने सईद को अपने खाते से दैनिक खर्चों के राशि निकालने की मंजूरी दी थी।
भारत बांग्लादेश के बीच हो सकते हैं कई समझौते, तीन परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे हसीना और पीएम modi. जी हां, भारत और बांग्लादेश के प्रधानमंत्रियों की शनिवार को तय मुलाकात के दौरान परिवहन, संपर्क, क्षमतावर्धन और संस्कृति के क्षेत्र में छह से सात समझौतों पर हस्ताक्षर हो सकते हैं। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत बनाने पर भी चर्चा होगी। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi अपनी बांग्लादेशी समकक्ष शेख हसीना के साथ मिलकर शनिवार को तीन परियोजनाओं का उद्घाटन भी करेंगे। हालांकि उन्होंने इस संबंध में विस्तृत जानकारी नहीं दी है। राजस्थान में पांच उप मुख्यमंत्री भी बनाए जा सकते हैं। जी हां, राजस्थान में और भी उप मुख्यमंत्री बनाए जाने की संभावना से जुड़ी खबरों के बीच सचिन पायलट ने शुक्रवार को कहा कि यदि राज्य में कानून व्यवस्था ठीक हो सकती है और किसानों की कर्ज माफी के वायदे को पूरा किया जा सकता है तो राज्य में पांच उप मुख्यमंत्री भी बनाए जा सकते हैं। उप मुख्यमंत्री पायलट का यह बयान उन खबरों के बाद आया है जिसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा राज्य में जातीय समीकरण का संतुलन बनाए रखने के लिए दो और उप मुख्यमंत्री बनाए जाने की संभावना जताई जा रही है। पीएम narendra modi ने की वायुसेना प्रमुख बीएस धनोआ से मुलाकात। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने शुक्रवार को पूर्व वायुसेना प्रमुख बीएस धनोआ से मुलाकात की। उन्होंने इस बात की जानकारी देते हुए ट्विटर पर तस्वीर पोस्ट की और लिखा, भारत के पूर्व वायुसेना प्रमुख air chief marshal BS Dhanoa से मिला। उन्होंने हमारे राष्ट्र की अत्यंत वीरता और परिश्रम के साथ सेवा की। उन्होंने हमारी वायुसेना में एक समृद्ध योगदान दिया है। उनके भविष्य के प्रयासों के लिए उन्हें मेरी शुभकामनाएं। द्वारका नजफगढ़ ग्रे लाइन का हुआ शुभारंभ, अरविंद केजरीवाल ने दिखाई हरी झंडी। जी हां, नजफगढ़ के शहरी ग्रामीण इलाकों को दिल्ली मेट्रो से जोड़ने वाली 4.2 किलोमीटर लंबी ग्रे लाइन का शुक्रवार को उद्घाटन किया गया। केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सुबह इस कॉरिडोर पर एक ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। इस कॉरिडोर पर तीन स्टेशन द्वारका, नंगली और नजफगढ़ हैं।